सलमान खान पर लगा प्रेशराइज करने का इल्ज़ाम। सलमान खान के लिए उन्हीं के पड़ोसी ने कहा कि सलमान मुझ पर प्रेशर बनाने के लिए केस कर रहा है और उससे परेशान होकर मेरी ऐसी स्थिति है कि मुझे देश छोड़कर भागना पड़ जाएगा। ये बात कही है केतन कक्कड़ ने, जो कि सलमान के पनवेल फार्म हाउस पर उनके पड़ोसी है। हम सब जानते हैं कि सलमान खान ने कुछ समय पहले केतन कक्कड़ पर डिफेमेशन केस किया था, क्योंकि केतन कक्कड़ ने यूट्यूब चैनल पर सलमान खान को लेकर कई सारी बातें कही। ना सिर्फ उन्हें सफ़ेद आतंकवादी कहा, बल्कि ये भी कहा कि उनके फार्म हाउस में लाशें गड़ी हुई हैं, कई सारे स्टार्स की बहुत पार्टी होती है, उनकी गर्लफ्रेंड्स आती है, फॉरेनर गर्लफ्रेंड्स। सलमान की पर्सनल लाइफ को लेकर कई सारी बातें की गई और इसी से आहत होकर सलमान खान ने डिफेमेशन केस किया केतन कक्कड़ पर। वहीं केतन कक्कड़ का कहना है कि सलमान के पास ही उनका फार्म हाउस है, लेकिन उनके फार्म हाउस में घुसने के रास्ते पर सलमान ने गेट लगा दिया और उन्हें उनके फार्म हाउस पर जाने ही नहीं दिया जा रहा है। इधर सलमान का कहना है कि उन्हें प्रिवेसी चाहिए, लेकिन कोर्ट का कहना है कि हम समझ सकते हैं आप एक्टर हैं, आपको प्रिवेसी की ज़रूरत है, लेकिन ऐसे में आप अगर कोई लैंड ओनर है, उसकी खुद की लीगल लैंड है, तो उसको उसकी लैंड पर जाने से आप रोक नहीं सकते हैं। यही पूरा मामला कोर्ट में चल रहा है। इसमें अब केतन कक्कड़ ने कहा है कि ये जो डिफेमेशन है ये सिर्फ और सिर्फ मेरे मामले को दबाने के लिए किया गया है और मुझ पर प्रेशर बनाने के लिए किया गया है। सलमान खान ने मेरी प्रॉपर्टी को गलत तरीके से कब्जा किया हुआ है और ये मामला है, ज़बरदस्ती इसको डिफेमेशन का एंगल दिया है सलमान खान ने। और अगर सलमान ने कब्जा नहीं किया है तो फिर सलमान अपना जवाब दे, अपना स्टेटमेंट दे। अगर मैं कुछ गलत कह रहा हूं तो सलमान को क्लियरली बोलना चाहिए। सलमान ने क्यों कक्कड़ की जमीन पर गेट बनवा दिया और कक्कड़ को उसकी जमीन पर नहीं जाने दे रहा है? इतना ही नहीं, कक्कड़ के वकील ने कोर्ट को बताया कि सलमान खान ने भी कक्कड़ को इतना बुरी तरीके से बदनाम कर दिया है कि कक्कड़ को बहुत बुरा लग रहा है और उसे ऐसा लग रहा है जैसे वो देश छोड़कर चला जाए। इसके बाद ये भी कहा गया कि सलमान खान को कक्कड़ का एक स्टेटमेंट बहुत बुरा लगा, जिसमें कक्कड़ ने कहा कि सलमान जो है अपने फार्म हाउस पर नेचर का रेप कर रहा है, जिसका मतलब ये था कि नेचर के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, वहाँ पर बनाने की परमिशन नहीं है, उसके बावजूद सलमान खान कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। ये बात सलमान खान को बुरी लगी थी। ऐसे में केतन कक्कड़ के वकील ने सलमान का ही डायलॉग उन्हें याद दिलाया और कहा कि खुद सलमान खान इस तरह का डायलॉग बोल चुके थे। जब उन्होंने सुल्तान film की थी तब उन्होंने कहा कि जब जब मैं रिंग से बाहर आता था मुझे ऐसा लगता था जैसे कि एक रेप्ड वुमन बाहर आ रही हो। वहीं कक्कड़ पर जो सलमान का इल्ज़ाम था कि वहां पर चाइल्ड ट्रैफिकिंग की जाती है, ऐसी बात कक्कड़ ने अपने इंटरव्यू में कही, तो इस पर कक्कड़ का कहना था कि जो इंटरव्यू लेने वाला था उसी ने ये सवाल किया था, कक्कड़ ने इस मामले में कुछ नहीं कहा। तो कुछ इस तरीके से अब सलमान के पड़ोसी ने उन पर इल्ज़ाम लगाया है कि ये केस करके सिर्फ प्रेशर बना रहा है और बदनाम इतना कर रहा है सलमान अपने पड़ोसी को कि पड़ोसी फ्रस्ट्रेटेड फील कर रहा है और देश छोड़ दे ऐसे विचार आ रहे हैं उसे।